अस्सलामुअलैकुम, hi viewers, welcome back to my channel. Happy Mother's Day. आज मैं मना रही हूँ mother's Day अपनी मदर का। मैंने और मेरी सिस्टर ने मिल के आज एक छोटी सी दावत प्लान की अपनी मदर के लिए। हमने मंगवाया केक और सबसे पहले आपको पता है मैं मॉर्निंग में वॉइस ओवर करती हूँ, वीडियो हमने रात में बनाई। सुबह मॉर्निंग में सबसे पहले मैं आपको मिलवाती हूँ अपने पौधों के साथ, क्योंकि आजकल मुझे गार्डनिंग का शौक़ हुआ हुआ है, मतलब मुझे भी और मेरी सिस्टर को भी। तो आ, मतलब हमने ये कुछ छोटे छोटे प्लांट्स रखे हुए हैं जो कि आजकल मेरी बहुत ज़्यादा तवज्जो जो है वो इन पर है। मुझे बहुत अच्छा लगता है प्लांट्स रखना, गार्डनिंग करना, बट आपको पता है फ्लैट्स में ये चीज़ें पॉसिबल नहीं होती हैं, बट फिर भी मैंने ये थोड़े से पौधे रखे हैं। हमने मंगवाया था अपनी मदर के लिए, रात का डिनर प्लान किया था मैंने और मेरी सिस्टर ने। हमने मंगवाई चिकन कढ़ाई और व्लॉग आपने एंड तक देखना है, बहुत ही ज़बरदस्त व्लॉग है। मैंने शॉपिंग भी की है कुछ ऑनलाइन, वो भी आपको दिखाती हूँ। साथ में हमने मंगवाए यहाँ पर सीख कबाब, सैलेड और हमने बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का जो है वो मदर डे सेलिब्रेट किया। मैं उन तमाम लोगों से गुजारिश करती हूँ जिनकी मदर्स ज़िंदा हैं, अपनी मदर्स का ख्याल रखिए, क्योंकि मदर एक ऐसा रिश्ता है, माँ एक ऐसा रिश्ता है जो फिर कभी नहीं मिलता। माँ बहुत खूबसूरत रिश्ता है, आपके हर दुख सुख का साथी आपकी माँ है। आप जो बात किसी से शेयर नहीं कर सकते हो वो अपनी माँ से कर सकते हो। प्लीज़ अपनी माँओं का ख्याल रखें, ये रिश्ते दोबारा नहीं मिलते। आपको हर रिश्ता मिल जाता है दोबारा, बट माँ का रिश्ता कभी नहीं मिलता। तो उन तमाम माओं के लिए जो मतलब ऑल ओवर the world जितनी भी माएँ हैं उन सबको happy mothers Day. और ये मेरी मदर, मेरी मदर जैसा इस दुनिया में कोई नहीं है। मेरी मदर ने बहुत स्ट्रगल करके हमें यहाँ तक पहुँचाया, हमें पढ़ाया लिखाया, बहुत फाइट की लाइफ के साथ। और मेरी माँ जैसा तो मैं कहती हूँ इस दुनिया में कोई नहीं है। मेरी तमाम दुआएं मेरी माँ के साथ और दुनिया की तमाम माओं के साथ कि दुनिया की तमाम माएँ अपने फैमिलीज़ के साथ खुशहाल रहें और हमें खुदा इतनी तौफीक दे कि हम अपनी माओं को जो हक उनका है वो उन्हें दे सकें। अच्छा, मैंने मंगवाए थे कुछ बेड शीट्स, ये ऑनलाइन मैंने मंगवाई थी और मैं इनसे यूज़ करूँगी और आपको इनका पेज भी टैग करके दूँगी कि आया आपको यहाँ से बेड शीट्स मंगवानी चाहिए या नहीं। ये अभी अभी हमें पार्सल रिसीव हुआ था, इसमें से एक बेड शीट मेरी सिस्टर ने ऑर्डर की थी और एक मैंने ऑर्डर की है। ये मेरी सिस्टर की बेड शीट है, उसको ज़रा इस तरह के कलर पसंद है। और जो मेरी बेडशीट है मैंने ज़रा फंकी किस्म के कलर पसंद किए थे। एक हमने मैट सॉरी बेड कवर मंगवाया था, जो बेड के ऊपर कवर लगता है वो मंगवाया था। और ये मेरी बेडशीट है, ये देख सकते हैं दोनों बेडशीट्स एक ही शॉपर में आई हैं।
बट जो मेरी बेडशीट का कलर था वो बड़ा फंकी सा था और मुझे वो बहुत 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 अच्छा लगा क्योंकि आपको पता है मैं अमूमन जो वीडियोस बनाती हूँ कपड़ों की या कोई भी तो वो बेड पर रख के बनाती हूँ तो मुझे लगा कि मुझे ये वाला कलर बहुत अच्छा लगेगा और मेरी वीडियोस में एक थोड़ा अच्छा सा कलर आएगा। अपनी अपनी पसंद होती है। मेरी सिस्टर ने वो वाला कलर मंगवाया था जो वीडियो में पीछे जा चुका है। फिर आ जाते हैं प्लांट्स की तरफ और ये देखें हंसते मुस्कुराते मेरे प्लांट्स बहुत अच्छे लग रहे हैं। और ये तकरीबन मुझे रखे हुए यहाँ पर तकरीबन तीन से चार महीने हो गए हैं और अब इनके छोटे छोटे से बेबीज़ भी होना शुरू हो गए हैं। मुझे इतनी खुशी हुई जब मैंने ये देखा और मेरी सिस्टर ने बताया कि ये देखें इनके छोटे छोटे प्लांट्स दोबारा से उगना शुरू हो गए हैं, तो मुझे बहुत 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 खुशी हुई। मैंने ये प्लांट्स देखें इस तरह लगाए हैं कि नीचे जो बॉक्स का होल होता है, क्योंकि इसको थोड़ी सी हवा चाहिए होती है, तो इस तरह से आप इस पर होल करके इसके ऊपर रख सकते हैं। ये छोटा प्लांट है मेरा, ये मैंने अभी ही इसका क्लिप में से मिस हो गया, मैंने अभी इसको खोद कर सारी मिट्टी को और इसे बीच में दबाया है। और ये छोटे छोटे से दो एलोवेरा के प्लांट्स हैं जो कि इंशाल्लाह बड़े होंगे तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी। और ये देखें इस प्लांट के साथ भी ये दो छोटे प्लांट्स आ रहे हैं। मैं बहुत हैप्पी हूँ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। और इंशाल्लाह फिर जब ये थोड़े से बड़े हो जाएंगे तो मैं इन्हें इसी तरह के गमले में या बॉक्स में डाल कर रखूँगी। जब ये बड़े हो जाएंगे तो फिर हम इनके गमले जो हैं वो चेंज कर देंगे। ये वाला पौधा भी देखें माशाल्लाह कितना बड़ा ये प्लांट हो गया है। I am so happy कि मेरे प्लांट्स फल रहे हैं। इंशाल्लाह मैं आपको अपने प्लांट्स की थोड़ी थोड़ी ग्रोथ जो भी मैं दिखा सकी आपको दूंगी, दिखाती रहूँगी। और ये मेरा एलोवेरा का प्लांट देखें कितना प्यारा लग रहा है, कितना बड़ा हो गया है ना। इंशाल्लाह मैं अभी सोच रही हूँ कि इसके साथ एक और एक्टिविटी शुरू की जाए, घर में परिंदे भी पालेंगे, वो भी आपको दिखाऊंगी। चलती हूँ, नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, शाद रहें, आबाद रहें, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।